Friends, welcome to the selection campus. आज का जो हमारा एडिटोरियल है बच्चों, उसका टाइटल है Fair wind. काफ़ी ये ज्योग्राफी टर्म्स बहुत यूज़ होंगी इसमें, ठीक है। तो ये बैंकिंग यूपीएससी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जैसे मैं आपको बात करूं, अगर आप बैंकिंग की यूपीएससी की प्रिपरेशन करते हैं तो आपको हर तरह की रीडिंग आनी चाहिए। ये नहीं कोई भी फाइनेंशियल टर्म्स रीड कर पा रहे हो या कोई कहानी रीड कर पा रहे हो, हर तरह की टर्म्स आपको रीड करनी आनी चाहिए, क्योंकि किसी भी बेस पे रीडिंग कॉम्प्रीहेंशन या आपका पैसेज आ सकता है या कोई भी रीअरेंजमेंट आ सकती है, तो आपको हर तरह की रीडिंग आनी चाहिए। इसमें काफ़ी ज्योग्राफी की टर्म्स यूज़ होंगी, तो हम इसे करेंगे बच्चे डिटेल में। किस पर बेस है, टाइटल है Fair wind. तो ये देखो, आपको पता है मानसून जो है फेवरेबल है इस साल भी, रेन बारिश फेवरेबल है। इससे क्या होगा, बारिश टाइम पर होगी, अच्छी होगी, ठीक है। तो इससे हमारे एग्रीकल्चर को बेनिफिट होगा, क्रॉप्स ज़्यादा होंगी, इकोनॉमी बढ़ेगी। तो इसके ऊपर ये एडिटोरियल हम करते हैं बच्चे डिटेल में। इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, ताकि आपके पास डेली नोटिफिकेशन एटलीस्ट टाइम पर पहुंच जाए, ठीक है बच्चों। और आप हमारी ऐप डाउनलोड कर सकते हैं, वहाँ आपको इंग्लिश ग्रामर के कोर्सेज मिल जाएंगे और इसकी पीडीएफ हम डेली ऐप पर फ्री ऑफ कॉस्ट डाल देते हैं, वहाँ से भी आप रीड कर सकते हो। और वहाँ पर आपको हमारे सभी सोशल मीडिया हैंडल के ग्रुप्स भी मिल जाएंगे, व्हाट्सएप, टेलीग्राम, फेसबुक, इंस्टा, वहाँ भी ज्वाइन कर सकते हैं आप। कोई भी डाउट हो तो करें स्टार्ट बच्चों। चलिए, Fair wind. Fair wind मतलब विंड जो है बड़ी फेयर है, फेवर, फेयर का मतलब फेवरेबल है, अच्छी है। On I M D, I M D की फुल फॉर्म है इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट। क्या है? इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट, समझ गए बच्चों, ठीक है। तो इसमें बस आपको ये ध्यान रखना है, इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ये जो मौसम की जानकारी देता है, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? न्यू दिल्ली में। और वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट का है जिनेवा स्विट्जरलैंड, जहाँ डब्ल्यू एच ओ का है, ठीक है ना बच्चों। तो ये कह रहे हैं और जो I am D ने प्रोजेक्शंस ऑफ गुड मानसून, किस पर बेस है ये एडिटोरियल? ऑन I am D projection. जो आईएमडी ने प्रोजेक्शन मतलब जो भी अनुमान लगाया इन्होंने कि इतनी बारिश होएगी इतनी नहीं होएगी, गुड मानसून का जो इन्होंने अनुमान लगाया है इस पर बेस ये एडिटोरियल है, क्योंकि मौसम विभाग ही है जो जानकारी देता है। चलो अच्छा, आपको मानसून नहीं पता होगा, मैं थोड़ा सा बता देता हूँ। मानसून वैसे है ज्योग्राफी टर्म्स, फिर भी मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ क्या होता है मानसून। देखो बेटा, मानसून ये है, जैसे ये आपकी लैंड है और ये सारा समुंदर है, ठीक है, ये समुंदर हो गया आपका, ये लैंड है। आपको पता है धरती है तो इसका टेम्परेचर गर्म होगा, पानी है तो ठंडा होता है। और अगर टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो प्रेशर क्या होगा, लो होगा। टेम्परेचर ज़्यादा, जैसे आप कोई चीज़ बनाते हो, गर्म कर दो, कर दो, गर्म गर्म कर दो, हवा बनकर ऊपर नहीं उठ जाएगा, कर दो गर्म, धुआं निकल के ऊपर उठ जाएगा, ऐसे धुआं निकलने लग जाएगा। तो ये हवा यहाँ पर क्या हो जाती है, ऊपर उठ जाती है, ठीक है। ये ऊपर उठ गई, हल्की होकर ऊपर उठ गई, गर्म होगी ना, गर्म है तो हल्की होगी, तो यहाँ लो प्रेशर हो गया।
और यहाँ समुंदर के पास क्या है, हाई प्रेशर है, क्योंकि यहाँ हवा ठंडी है पानी के कारण और भारी है, भारी है तो ऊपर नहीं उठती, ठीक है। तो ये हवा भारी है, ये हवा हल्की है, ये ऊपर उठ गई, तो यहाँ लो प्रेशर बन गया, यहाँ हाई प्रेशर है, तो ये ऐसे वॉइड बन जाता है, इसको बैलेंस कौन करेगा, तो ये हवा इसके पास चलती है, ये प्रेशर बनाने मतलब ये प्रेशर बैलेंस करने के लिए हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ बढ़ती हैं, तो ये हवा और बढ़ती हैं और बढ़ती हैं इस तरह, ठीक है। ये बढ़ती हैं, ऊपर उठती हैं, फिर ये वापस इधर जाती हैं, फिर ये ठंडी होके भारी हो जाती हैं, फिर ये नीचे आ जाती हैं। तो इसलिए ये जो समुंदर से कुछ ना कुछ प्रेसिपिटेट्स मतलब मॉइस्चर लेके, पानी के कण लेके ये इस तरफ चलती हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर इनको ये प्रेशर बैलेंस करना है ना, लो प्रेशर बनकर ये ऊपर उठ गई, तो ये प्रेशर बैलेंस करना है, ये चलती हैं चलती हैं ऐसे साउथ ईस्ट होकर नॉर्थ ईस्ट चलती हैं, नहीं मानसून की हवा, मानसून की हवा कहते हैं, मानसून की हवा। फिर आगे जाके इनको पहाड़ मिलते हैं, क्या मिलते हैं इनको आगे, पहाड़, ये मिल गए पहाड़ मिल गए इनको, पहाड़ से टकराती हैं, पहाड़ से टकराती हैं और पीछे से आके और टकराती हैं और टकराती हैं बादल से बन के, तो ये थोड़ी और ऊपर उठ जाती हैं, इनसे पहाड़ों से टकरा के थोड़ी और ऊपर उठ जाती हैं, ऊपर और ठंड है, आपको पता है ऊपर जाते रहोगे तो ठंड बढ़ती रहेगी, और ठंड है तो इनके अंदर जो पानी के कण होते हैं वो आपस में मिल जाते हैं और भारी हो जाते हैं और बारिश कर देते हैं, ठीक है। इसमें ठंडी होने के कारण पहाड़ों से टकरा के, तो मेन मुद्दा है बारिश जो होती है पहाड़ों के कारण होती है, ठीक है। गर्म धरती और ठंडा जो समुंदर है इसमें प्रेशर बैलेंस नहीं हो पाता, तो ये चलती हैं और पहाड़ों के टकराने के कारण बारिश होती है। जब भी पहाड़ों को पूजा जाता है हमारे देश में, क्योंकि पहाड़ों के कारण ही रेनफॉल होता है और जिससे एग्रीकल्चर बढ़ता है। समझ आ गया होगा बच्चों। कई देश कई शहर हैं जहाँ पे पहाड़ों को पूजा जाता है, जहाँ बारिश बहुत ज़रूरी है। I think आपको कुछ समझ आया होगा मानसून के बारे में। पढ़ें, हाई प्रेशर लो प्रेशर का चक्कर होता है, टेम्परेचर का चक्कर होता है सारा। चलो फिर आगे जाके पहाड़ों का चक्कर होता है। तो अब हम स्टार्ट कर रहे थे यहाँ से on IMD projection of good monsoon, ये पढ़ लिया आपने। A good monsoon will aid agriculture. Aid, first aid, first aid box किस लिए बने गए हैं? फर्स्ट एड बॉक्स आपकी हेल्प करने के लिए बने हैं, ठीक है। कोई चोट लग गई है तो आपकी हेल्प करेंगे। तो good monsoon will aid agriculture, agriculture को हेल्प करेगी। Now one of the few bright spots in the economy. तो जो कि एग्रीकल्चर क्या है, एक जो इकोनॉमी के ब्राइट स्पॉट्स हैं, ब्राइट स्पॉट्स मतलब गुड पार्ट हैं, सारा कुछ बैड है उनमें से कुछ गुड हैं, उनमें से एक है एग्रीकल्चर सेक्टर, क्योंकि इकोनॉमी में बड़ा ही बेनिफिट होता है अगर एग्रीकल्चर सेक्टर ग्रो करता है तो, क्योंकि देश की 50% पॉपुलेशन लगभग एग्रीकल्चर से जुड़ी हुई है, ठीक है। चलिए करें आगे। इफ एवरीथिंग अलाइन, अलाइन का मतलब होता है सारी चीज़ें पैरेलल में है, पैरेलल में एग्री है एक दूसरे से, कोई कंपनी है तो एग्री है ओपिनियन से, तो उसके लिए भी यूज़ होता है वर्ड अलाइन। अगर हर चीज़ अलाइन आपस में व्यवस्थित है, पैरेलल है, सही ठीक ठाक है सब, India could see, मतलब जो भी उन्होंने भविष्यवाणी की है वो सही है, अलाइन है, पैरेलल है, जो भी उन्होंने फैक्टर देखे हैं, कुछ फैक्टर्स देख के भविष्यवाणी करते हैं। तो India could see a third consecutive year of surplus rainfall. अगर हर चीज़ अलाइन होती है, आपस में मेल खाती है, तो इंडिया क्या देख सकता है, कुड होता है फ्यूचर की पॉसिबिलिटी के लिए यूज, ठीक है। क्या देख सकता है, थर्ड लगातार तीसरे साल सरप्लस ऑफ रेनफॉल, तीन साल से रेनफॉल सरप्लस में आ रही है। सरप्लस का मतलब जितनी चाहिए उससे थोड़ी ही ज़्यादा आ रही है, नॉर्मल से थोड़ी ज़्यादा आ रही है, पर ये नहीं है बाढ़ आ रही है, ठीक है, ठीक आ रही है, जिससे हमारा एग्रीकल्चर ग्रो कर पाएगा। The IMD has said that, ये जो वही अपना Indian meteorological department has said, क्या कह चुका है, monsoon rains will likely be, likely be का मतलब पॉसिबिलिटी है जिसकी होगी 101% of the long period average of 88 centimetre, ठीक है। मॉनसून इस साल होगी 101%, ठीक है, किसकी, लॉन्ग पीरियड एवरेज 88 सेंटीमीटर का 101% होगी। ये क्या है 88 सेंटीमीटर, ये क्या है लॉन्ग पीरियड? पिछले 50 साल 1961 से 2010 जितनी भी बारिश होती है उसको नापा गया है और एक एवरेज निकाल ली गई है, 88 सेंटीमीटर इस एवरेज की वैल्यू है। इसी से नापते हैं पिछले 50 सालों की तुलना करके कि ऊपर है या नीचे है। तो कह रहे हैं 88 सेंटीमीटर ये नॉर्मल रेंज है, इससे 101% होगी, थोड़ा नॉर्मल से ज़्यादा ही है, मतलब 1%, ठीक है। 88 सेंटीमीटर अपने आप में 100% है, तो 1% ज़्यादा ही है। इन 2020 it was 109%, मतलब 88 से यूँ समझ लो 88 100% है तो 109% निकाल लो 88 का, ठीक है, लगभग 8.8 कुछ ऐड कर देना इसमें। इन 2020 it was 109% थी of the long period average, जो ये 88 सेंटीमीटर है ये लॉन्ग पीरियड एवरेज की वैल्यू है। और 2019 में 110 थी, 2019 में 110, 2002 में 109 और इस बार 101, तो नॉर्मल से तो ज़्यादा ही है, ठीक है। नॉर्मल किसको माना जाता है मैं आपको बताता हूँ। 88 सेंटीमीटर रेनफॉल है ना ये लॉन्ग पीरियड एवरेज, अगर 96% से लेकर, अगर 96% भी आता है ना 88 का, और 104% भी आता है 88 का, तो ये सारी चीज़ें नॉर्मल मानी जाती हैं। 96% कर लो क्योंकि 88 के पास ही हुआ, लगभग कम हो गया तो क्या पास ही हुआ, और इसका 104% माना गया नॉर्मल रेंज। ये मैं आपको बता रहा हूँ, ज्योग्राफिकल टर्म्स है, काफ़ी रिसर्च के बाद पता लगती हैं चीज़ें। 96% से 104% नॉर्मल रेंज मानी जाएगी अगर 88 सेंटीमीटर, जो पिछले 50 सालों का इन्होंने रोक कर एक डाटा बनाया हुआ है कि 88 सेंटीमीटर एवरेज, ठीक है। तो कह रहे हैं 109% थी, चलो बढ़िया, 110% थी, बढ़िया, नॉर्मल से ऊपर ही है सब। वाइल द फोरकास्ट, पर जो ये अनुमान लगाया है 101% इस साल का, is short of the rainfall. Short of का मतलब less than the rainfall received in these years.
कम है ना, पहले तो 109%, 110% और इस बार 101%। एंड स्टिल फिर भी within the range of what the IMD consider normal rainfall, फिर भी उस रेंज में जिसे आईएमडी समझता है नॉर्मल रेनफॉल। मैं बता चुका हूँ नॉर्मल रेनफॉल की वैल्यू क्या होती है, 96% से 104% के बीच में आता है, 88 सेंटीमीटर का निकाल लो तो नॉर्मल माना जाएगा, तो 101 बीच में ही तो आया तो नॉर्मल है, ठीक है ना बच्चों। अब तक आपको सब समझ आ रहा होगा, ठीक है। मैं जिस तरह से पढ़ा रहा हूँ बच्चों, आप कोई भी एडिटोरियल चेक कर लेना, इस तरह की ये टेक्निकल भाषा नहीं बताई होंगी, you can check, ठीक है। It is positive news, it is positive news, कह रहे हैं बड़ी पॉजिटिव न्यूज़ है, because positive है ना, because the current forecast is above normal rainfall. जो करंट ये जो इन्होंने अनुमान लगाया इस साल का, ये अबोव नॉर्मल रेनफॉल है ना, अबोव है 101% है, नॉर्मल तो क्या है 96 से कम हो जाती तो होता, ठीक है। तो इतनी बात इन्होंने क्या कह दी, अबोव नॉर्मल है। In the core agricultural zone, जो इंपॉर्टेंट एग्रीकल्चर के जो जोन है, कई इलाके हैं हमारे देश में जो इंपॉर्टेंट है एग्रीकल्चर के लिए, ठीक है, इन रीजन्स को, जो एग्रीकल्चर जोन मतलब रीजन, जो इंपॉर्टेंट एग्रीकल्चर के रीजन है उनके लिए ये रेनफॉल अबोव नॉर्मल है, जो बिल्कुल ठीक है इन द कोर। तो कह रहे हैं पॉजिटिव न्यूज़ है, किसके लिए, it is positive news. Positive news क्यों पॉजिटिव है, क्योंकि करंट फोरकास्ट है जो अबोव नॉर्मल है in the core agriculture zone, ठीक है। पॉजिटिव न्यूज़ है कहाँ पर, it is the positive news in the core agricultural zone, इस रीजन के लिए पॉजिटिव न्यूज़ है क्योंकि यहाँ पर खेती बारिश पे डिपेंड करती है। देखो आगे, this zone include states, in zone में कौन कौन से स्टेट्स आते हैं, where agriculture is significantly, significantly एक होता है सिग्निफिकेंट अमाउंट, अच्छी खासी अमाउंट, तो सिग्निफिकेंटली का मतलब भी वही है टू अ लार्ज अमाउंट, अच्छी खासी अमाउंट में, इंपॉर्टेंटली। तो कह रहे हैं इन स्टेट्स में एग्रीकल्चर सिग्निफिकेंटली रेन फेड, तो ये कह रहे हैं ये जो स्टे इंक्लूड स्टेट, इसमें वो स्टेट आते हैं जहाँ agriculture is rain fed. Agriculture rain fed का मतलब है डिपेंड, रिलाई ऑन रेन, जहाँ बारिश पे ही डिपेंड करता है, जहाँ जो जो स्टेट बारिश पे डिपेंड करते हैं इंपॉर्टेंटली ज़्यादा अमाउंट में, जिसमें कौन कौन से स्टेट आ गए, एमपी आ गया आपका, बिहार आ गया आपका, उड़ीसा एंड वेस्ट बंगाल, ये, ये स्टेट आ गए, ये बारिश पे डिपेंड करते हैं, तो इनके लिए अच्छी खबर है भाई। चलिए आगे, next, the IMD's estimate of the distribution of this rainfall, जो आईएमडी ने एस्टीमेट लगाया किस तरह से रेनफॉल का डिस्ट्रीब्यूट होगा पूरे देश में, कितनी कहाँ होगी, ऑल्सो सजेस्ट, ये सजेस्ट करता है कि except for the north east where rainfall is expected to be below normal, कह रहे हैं एक्सेप्ट फॉर द, ये जो इन्होंने डिस्ट्रीब्यूशन करा है, कोई भी जो भी इन्होंने दिए हैं आंकड़े, इन्होंने कहा नॉर्थ ईस्ट को छोड़कर जहां रेनफॉल बिलो नॉर्मल रहने वाली है, other regions are expected to get above normal rainfall. इस बार दूसरे जो रीजन्स हैं वो नॉर्मल रेनफॉल से ऊपर, मतलब ऊपर उनमें बारिश होगी, यूँ कह रहे हैं सिंपल। अदर रीजन से क्या एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि उनमें नॉर्मल रेनफॉल से ऊपर होगी, नॉर्थ ईस्ट में थोड़ी कम हो जाएगी। वैसे नॉर्थ ईस्ट में ज़्यादा होती है बारिश, सबसे ज़्यादा पहाड़ वगैरह ज़्यादा है वहाँ नॉर्थ ईस्टर्न पूरे रीजन में, तो वहाँ बारिश ज़्यादा ही होती है, ठीक है। बे ऑफ बंगाल से निकलती है वहाँ पे हवाएं और सीधा बारिश बहुत होती है वहाँ पे। चलो, a general pattern of the monsoon is that, general pattern देखो क्या है मानसून का, इज दैट, क्या कह रहे हैं, कहाँ गया, एक सेकंड, हम्म, ये रहा। क्या कह दिया इन्होंने, नॉर्थ ईस्ट में नॉर्मल से कम होनी है और बाकियों में ज़्यादा होनी है। जनरल पैटर्न क्या है मानसून का, is that weekend rains over north eastern India translate, अब ये इंडिया के बाद इस तरह निशान लगा है तो ये निशान यहाँ से पढ़ो, बाकी ये एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन है, करा देंगे ये भी। तो कह रहे हैं वीकेंड रेन, जो ये कम बारिश हो रही है ना नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया में, नॉर्थ ईस्ट में वीकेंड, तो इसका रिजल्ट क्या होगा, ये translate into stronger rainfall in central India. आपको पता है अगर नॉर्थ ईस्टर्न में बारिश अगर कम होएगी, कमजोर, वीकेंड का मतलब कमजोर होगी या कम होगी, लेस अमाउंट में होगी, तो सेंट्रल इंडिया में एमपी वगैरह में ज़्यादा होएगी, ठीक है, जहाँ पे सेंट्रल इंडिया में अच्छी बात होगी तो वहाँ एग्रीकल्चर भी इसी पे डिपेंड है। तो कह रहे हैं विच नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया, अब पढ़ लो ये एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन जो मैंने कहा था, नॉर्थ ईस्टर्न एरिया में ज़्यादातर बारिश ज़्यादा होती है पर इस बार कम है। Which has a higher base rainfall than other parts of India. देखो क्या कहा इन्होंने, weekend rain over north east India translate into stronger rainfall in central India. अगर यहाँ वीक है तो वहाँ स्ट्रॉन्ग हो जाएगी सेंट्रल इंडिया में, ठीक है। विच हैज़ ए हायर, ज़्यादातर वैसे नॉर्थ ईस्ट इंडिया में हायर बेस है रेनफॉल का, मतलब अच्छी खासी अमाउंट में रेनफॉल होती है दूसरे पार्ट्स के कंपैरिजन में। चलो ये लाइन भी अच्छे से आगे होगी क्लियर आपको। नेक्स्ट करते हैं, Propitious rain this year is premised on forecast. Propitious का मीनिंग क्या होता है बताइए। Propitious, what is the meaning of propitious? अच्छा खासा ये टर्म है, लिखा करो। देखो अगर आप ये अगर नहीं आता तो आप कमेंट किया करो कि ये है सर इसका मीनिंग, इससे हमारा भी कॉन्फिडेंस होता है कि बच्चे पढ़ रहे हैं। प्रोपिशियस का मतलब होता है favourable, optimum, likely to produce a successful result, मतलब फेवरेबल रेन, अच्छी खासी बारिश है, सही है सबके लिए, जो भी एग्रीकल्चर के सेक्टर उनके लिए सही है। प्रोपिशियस रेन दिस ईयर, ये कह रहे हैं जो अच्छी खासी अमाउंट में जो बारिश होनी है इस साल, इज प्रीमाइज्ड, प्रोपिशियस का मतलब समझ गए ना, फेवरेबल, जिसमें अच्छे रिजल्ट आए, बढ़िया चीज़ है, मतलब पॉजिटिव वर्ड है एक। प्रोपिशियस प्रॉपर है, यूं समझ लो। प्रोपिशियस रेन इस साल ये जो बारिश होनी है, propitious is premised on, premised का मतलब होता है एक आइडिया, यूँ समझो an idea on theory which action is based, इस पे जो भी एक्शन बेस होंगे एक आइडिया। तो ये इज प्रीमाइज्ड ऑन, तो ये कह रहे हैं इस बिलीफ पे जो ये बारिश है इस साल is premised on forecast from Indian and global climate models. तो ये किस पर बेस है, ये जो रेन बारिश होनी है, ये जो प्रीमाइज्ड है किस पर बेस है ये आइडिया कि बारिश अच्छी होगी, प्रीमाइज्ड ऑन फोर का जो अनुमान लगाया जा रहा है इंडिया और ग्लोबल क्लाइमेट मॉडल, जो इंडिया ने और बाहर के देशों ने क्लाइमेट के मॉडल्स बना रखे हैं कि इतनी इस तरह से बारिश होती है, इस तरह से हवाएं जाती हैं तो इस तरह क्लाइमेट पे इफेक्ट पड़ेगा, इस तरह मानसून पे इफेक्ट पड़ेगा, इससे एग्रीकल्चर पे इफेक्ट पड़ेगा, वाटर रिसोर्सेज कितने हैं यहाँ पर, पहाड़ कितने हैं, जो भी इनका मॉडल है तो उस हिसाब से ये बना रखा है। तो कह रहे हैं जो इस साल बारिश होनी है ये किस बिलीफ पे, प्रीमाइज उनका मतलब कि ये जो आइडिया है किस बिलीफ पे बनाया गया है, किस पे बेस है ये फोरकास्ट, मतलब अनुमान लगाया गया जो भी इंडियन और ग्लोबल क्लाइमेट के मॉडल्स हैं उसे पढ़कर, ठीक है। तो ये जो इंडिया और ग्लोबल क्लाइमेट मॉडल्स हैं ना, इज ये जो मॉडल्स हैं वेयरिंग टुवार्ड्स, वेयरिंग टुवार्ड्स का मतलब होता है किसी टर्न हो जाना, उस डायरेक्शन की तरफ चलना, जिसका एक सिनोनिम बता दूं स्वर्व, स्वर्व भी होता है S W E R V E, swerve, change direction toward something. तो कहने हैं जो ग्लोबल और क्लाइमेट के मॉडल्स हैं ना, ये अपनी डायरेक्शन किस तरफ बता रहे हैं, वेयरिंग टुवार्ड्स का मतलब किस तरफ इन्होंने सडनली टर्न कर लिया है। ये जो मॉडल्स हैं चेंज डायरेक्शन, वेयरिंग टुवार्ड्स मतलब चेंज कर लेना डायरेक्शन को किसी चीज़ की तरफ, ठीक है। तो ये veering towards no excess sea surface temperatures at the equatorial Pacific conditions. तो ये कह रहे हैं ये जो भी प्रोपिशियस रेन होनी है इस साल इज प्रीमाइज्ड ऑन, डिपेंड करता है ये किस बिलीफ पे है, इंडियन ग्लोबल मॉडल्स हैं। और ये जो मॉडल्स हैं, ठीक है, ये जो मॉडल हैं ये किस तरफ डायरेक्शन की तरफ इशारा कर रहे हैं कि no excess sea surface temperature at the equatorial Pacific condition, कि भैया ज़्यादा सरफेस टेम्परेचर, समुंदर के सरफेस का टेम्परेचर ज़्यादा नहीं होगा, कहाँ पे, at the equatorial Pacific condition. बस इतनी सी बात है। टुवार्ड्स एट द, ये कह रहे हैं climate model veering towards at the equatorial Pacific condition. दो इन्होंने ये सिंपल सी बात ये कही है कि ज़्यादा समुंदर का टेम्परेचर नहीं होगा कहाँ पे, इक्वेटोरियल पैसिफिक कंडीशंस के अकॉर्डिंग। इक्वेटोरियल पैसिफिक रीजन्स है और कुछ नहीं है, इक्वेटो पैसिफिक रीजन है, पैसिफिक सी है, ठीक है। इक्वेटोरियल क्या होता है, सेंटर होता है बस। पैसिफिक रीजन है जो, पैसिफिक रीजन के अकॉर्डिंग मैं आपको बताऊं एशिया कहाँ है, अगर पैसिफिक की बात करूं, पैसिफिक रीजन की बात करूं तो हमारा इंडिया कहाँ आता है पैसिफिक रीजन में, ये बताना है आपको बस, ठीक है। ये जैसे पैसिफिक रीजन है, इधर एशिया पड़ता है, इधर ऑस्ट्रेलिया पड़ता है, इधर नॉर्थ अमेरिका, इधर साउथ अमेरिका, ये पैसिफिक रीजन है सिंपल। तो यहाँ पे टेम्परेचर वगैरह चेंज होता है, उस पर डिपेंड करता है इंडिया का जो भी मानसून रहेगा या वर्ल्ड का मानसून रहेगा। तो ये सिर्फ इतनी सी बात है, कह रहे हैं यहाँ टेम्परेचर नहीं बढ़ने वाला इन कंडीशंस में, ठीक है। यहाँ टेम्परेचर नॉर्मल रहेगा, टेम्परेचर नहीं बढ़ेगा तो मतलब यूँ भी नहीं है कि फ्लड नहीं आएगा। और क्या बोल रहे हैं देखो, एक तो इन्होंने ये कोई टेक्निकल टर्म बता दी कि इक्वेटोरियल पैसिफिक रीजन है जो वहाँ पर इसकी तरफ सी का टेम्परेचर ज़्यादा नहीं होगा। There are also negative IOD Indian Ocean dipole condition over the Indian Ocean during the monsoon season. एक और समझ लो फिर बात, आईओडी क्या है ये, ऑल्सो नेगेटिव आईओडी, ये भी समझा देते हैं आपको अच्छे से। What is the meaning of dipole. देखो डाइपोल क्या होता है, डाइपोल, डाइपोल मतलब चार्जेस। अगर बात करें तुम्हें इलेक्ट्रिकल की तो पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज, दो चीज़ों में बटना, कभी यहाँ पॉजिटिव कभी यहाँ नेगेटिव है, तो होगी चार्ज की बात। अब आते हैं टेम्परेचर की बात। इंडियन ओशियन में एक डाइपोल होता है, इसे तीन तरह से मेजर किया जाता है, पॉजिटिव, नेगेटिव और न्यूट्रल। बस इतनी सी बात है, पॉजिटिव, नेगेटिव और न्यूट्रल। अगर ये डाइपोल पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा तो इसमें कोई चक्कर पड़ेगा, देखना क्या चक्कर पड़ता है। ये इंडियन ओशियन है, इंडियन ओशियन है, ये आपका यहाँ एशिया है, यहाँ पर क्या है आपका अफ्रीका है, और यहाँ ऑस्ट्रेलिया है। एशिया अपना इंडिया इसी में है ना, एशिया में, ठीक है। यहाँ अंटार्कटिका रीजन है, साउथ ओशियन, तो इसे छोड़ दो, एक बार इधर देखते हैं पॉजिटिव और नेगेटिव डाइपोल का मतलब क्या होता है। पॉजिटिव नेगेटिव डाइपोल, जैसे चार्ज का इंटरचेंज हो रहा है, यहाँ टेम्परेचर का इंटरचेंज होता है। अगर यहाँ पर वेस्ट में अफ्रीका की साइड में टेम्परेचर ज़्यादा है तो यहाँ कम, यहाँ ज़्यादा है तो यहाँ कम, यहाँ कम है, यहाँ ज़्यादा, ये इंटरचेंज होता रहता है। सिंपल बात यह है, अगर यहाँ टेम्परेचर ज़्यादा है वेस्ट में तो ईस्ट में कम होगा, ईस्ट में ज़्यादा है तो वेस्ट में कम होगा, इतनी सी बात है। अब बताओ ऑस्ट्रेलिया में बारिश कब होएगी, बोलो ऑस्ट्रेलिया में बारिश लानी है कैसे होएगी? जब डाइपोल नेगेटिव होगा या पॉजिटिव, इस पे डिपेंड करता है ये। बस आप सिंपल सी बात ये समझो, जब डाइपोल क्या हो, पॉजिटिव या नेगेटिव क्या होगा, डाइपोल की ऑस्ट्रेलिया में बारिश हो जाए, बस इतनी सी बात है। आपको मैं बस इतना बता देता हूँ, अगर डाइपोल पॉजिटिव है तो वेस्ट साइड में वार्म होगा, ईस्ट साइड में कूल होगा, बस इतनी सी बात है। देखो अगर डाइपोल पॉजिटिव हुआ तो वेस्ट साइड में गर्म टेम्परेचर होगा और यहाँ बारिश होएगी और यहाँ सूखा पड़ जाएगा। और अगर डाइपोल की डायरेक्शन यूं, मतलब डाइपोल की ये जो अमाउंट है नेगेटिव बताई गई है, तो ईस्ट साइड में क्या होगा, टेम्परेचर ज़्यादा होगा, अगर नेगेटिव है तो यहाँ पे सूखा पड़ेगा और इंडिया के पास भी इफेक्ट नहीं आएगा, मतलब बारिश नहीं होएगी। पर अगर यहाँ पॉजिटिव होता डाइपोल पॉजिटिव, तो यहाँ पे बारिश कुछ इंडिया में भी हो जाती और मानसून है तो और ज़्यादा बारिश इकट्ठी हो जाती, तो ये दिक्कत है बस मानसून डाइपोल की और कोई बात नहीं है। थोड़ी ये टेक्निकल टर्म है, इतनी आपके लिए इसमें ज़रूरी भी नहीं है, फिर भी मैंने बता दी। चलिए, तो कह रहे हैं देयर आर ऑल्सो नेगेटिव, तो कह रहे हैं एक तो वहाँ भी टेम्परेचर नहीं है, और क्या कह रहे हैं इंडियन ओशियन में नेगेटिव डाइपोल है, और नेगेटिव डाइपोल का मैंने अभी आपको क्या मतलब सिखाया, अगर नेगेटिव डाइपोल है तो यहाँ आपका अफ्रीका में थोड़ा सूखा पड़ेगा, ऑस्ट्रेलिया में क्या होएगी, ईस्ट साइड में गर्म होगा, बारिश यहाँ होएगी, इंडिया पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, ठीक है, मतलब बारिश वगैरह का। तो सिंपल बात होगी। तो ये कह रहे हैं there are also negative conditions over the Indian Ocean during the monsoon season, meaning warmer water and greater precipitation in the eastern Indian Ocean. देखो ईस्ट में, ईस्ट में होगा जहाँ ऑस्ट्रेलिया है, तो ये क्या कहते हैं वाटर वहाँ गर्म होगा और ग्रेटर प्रेसिपिटेशन होगा, जिस कारण बारिश होती है। तो पता ही आपको टेम्परेचर वगैरह ज़्यादा होता है जब धरती का, तो बारिश वगैरह का कारण बनता ही है। तो सिंपल सी बात ही है, हवाएं इधर से उधर जाती हैं, ठीक है, प्रेशर के कारण, वो मैंने शुरू में मानसून में बता दिया था आपको। तो ये कह रहे हैं ये जो भी फैक्टर हैं तो ये सही है इंडिया के लिए मानसून के समय, ना फिर बारिश की ज़्यादा बाढ़ आने की दिक्कत हो रही क्योंकि वहाँ भी नेगेटिव डाइपोल है, उधर भी टेम्परेचर ज़्यादा नहीं है। तो ये सब बातों को इकट्ठा कर लेते हैं। Put together they mean that, ये सारी बातें क्या मतलब है, these larger climate factors are, ये जो लार्जर क्लाइमेट के फैक्टर्स हैं, आर एज ऑफ नाउ, अब तक तो unlikely to have a significant influence over the prevailing monsoon. तो कह रहे हैं सिग्निफिकेंट इन्फ्लुएंस इनका अनलाइकली टू हैव नहीं होगा, मतलब नॉट पॉसिबल कि इनका कोई बहुत अच्छे अमाउंट में प्रभाव हो जो प्रचलित मानसून है, मौजूदा मानसून है, मतलब करंट में जो मानसून है, इन फैक्टर्स का इफेक्ट तो इंडिया में नहीं पड़ने वाला, ठीक है। जो भी ओशियंस की सारी बातें की हैं इन्होंने simple. A good monsoon could aid agriculture, a good monsoon could aid agriculture, एक अच्छी मानसून हेल्प करती है एग्रीकल्चर का, कर सकती है, आपको पता ही है। Which has been among the few bright spots in the Indian economy, जो एग्रीकल्चर क्या रहा है, जितने भी ब्राइट स्पॉट्स रहे हैं, अच्छे स्पॉट्स रहे हैं, जो कुछ अच्छा दिखाते हैं, something that is deserving extremely, मतलब यूं समझो समथिंग that is good, अच्छा, ठीक है, गुड पार्ट ऑफ समथिंग। जितने भी ब्राइट स्पॉट्स हैं इंडियन की इकोनॉमी में, उनमें से ये एक रहा है एग्रीकल्चर, और गुड मानसून हेल्प कर सकती है, ये तो हमने शुरू में ही बात कर ली थी इसकी। Two good years of rains have boosted, जो दो साल रहे हैं बारिश अच्छी खासी हुई है दो सालों में पिछले, इसने बूस्ट कर दिया, इंक्रीज कर दिया storage in the key reservoirs. Reservoir क्या होता है, जहाँ पे पानी कलेक्ट किया जाता है, जितने भी हैं हमारे नदियों के पास बनाए गए रिजर्वोयर्स हैं, ठीक है, नाम पढ़ सकते हो आप इनके, इनमें पानी कलेक्ट कर लिया जाता है। क्यों कर लिया जाता है? क्योंकि कई बार बारिश नहीं होती तो यहाँ से इरिगेशन कर सकें, सप्लाई कर सके पानी, क्रॉप वगैरह को देनी हो, क्योंकि जो फसल उगाते हो पानी तो मांगती है, तो ये पानी चला जाएगा तो एग्रीकल्चर ग्रो हो जाएगा। तो इसने क्या कर दिया, बूस्टेड स्टोरेज, स्टोरेज इंक्रीज कर दिया दो सालों में। रिजर्वेयर में पानी भर गया, अब निकाल लेना पानी जब टाइम जरूरी हो, पाइप वगैरह लगा के। However the flip side of the forecast, कह रहे हैं इसकी फ्लिप साइड, अपोजिट साइड बात करें इस अनुमान की, for a bounteous monsoon is the possibility, कह रहे हैं अगर बाउंटियस मानसून हो गया, बाउंटियस का मतलब बताओ, what is the meaning of bounteous, अच्छा वर्ड है ये भी, बाउंटियस मतलब लार्ज अमाउंट में, सिंपल क्या मीनिंग है इसका, लार्ज अमाउंट में। अगर लार्ज अमाउंट में मानसून हो गया, अगर फ्लिप साइड की बात करें तो ज़्यादा ही बारिश होगी, बाढ़ आ जाएगी, is the possibility of flash flood. Flash flood वो होता है जिसमें तीन या छः घंटे के बारिश के कारण फ्लड आ जाए, थंडरस्टॉर्म के कारण, ऐसी बारिश आंधी चल रही है, ठीक है, बारिश फुल हो रही है, तो इसके कारण पॉसिबिलिटी है फ्लैश फ्लड आ जाए अगर ज़्यादा अमाउंट में मानसून हो जाए। मानसून का मतलब सिंपल बारिश होता है, ठीक है, लैंडस्लाइड हो जाएगी, ठीक है, गिरने लग जाएगी भाई पत्थर वगैरह माउंटेन से। डिजीज़ आउटब्रेक्स, बीमारियां उत्पन्न हो सकती हैं, पानी पानी हो गया तो। डिजीज़ आउटब्रेक, आउटब्रेक का मतलब होता है कोई भी चीज़ स्टार्ट हो जाना, बिगनिंग ऑफ अनप्लीजेंट डिजीज़ या कोई सिचुएशन एकदम से प्रकोप, ठीक है, पानी होगा तो ये सब बीमारियां उग जाएंगी ना। In the last year and before it, last year की बात करें और उससे पहले की बात कर लेते हैं।
The IMD had not warned जून में, बस इतना समझो जून में, अब तो जून में कर दिया। आईएमडी ने वार्न नहीं दिया था about the exceptionally high rains कि ये हाई रेन होंगी लास्ट ईयर और उससे पहले नहीं वार्निंग दे पाया था, मतलब नहीं थी इनमें इतनी कैपेबिलिटी कि इतना अनुमान लगा सकें कि एक्सेप्शनली हाई रेन होंगी, बहुत ज़्यादा बारिश होंगी। पिछली बार तो नहीं लगाया था इन्होंने अनुमान पिछले दो सालों में। While three consecutive और above normal rain are exceedingly exceedingly rare, तो कह रहे हैं जबकि तीन साल का अनुमान तो नहीं लगाया था कि हाई रेन होंगी तीन सालों तक। ये सिंपल है, in June not warned about the exceptionally high rains. While three consecutive years of above normal rain are exceedingly rare, तो कह रहे हैं इन्होंने पहले तो ज़्यादा बारिश नहीं होगी पिछले साल से और उससे साल नहीं अनुमान लगाया था। कह रहे हैं जबकि थ्री कंसेक्यूटिव ईयर्स में नॉर्मल रेन से ज़्यादा बारिश होना बहुत वेरी, एक्सीडिंगली का मतलब बहुत ज़्यादा कम, लार्ज अमाउंट में मतलब वेरी रेयर, बहुत कम होता है कि तीन सालों तक नॉर्मल रेन से ज़्यादा हो। ऐसा 96, 7, 8 में हुआ था कभी, तो बहुत ज़्यादा कम होता है। तो आईएमडी इटसेल्फ असाइन, असाइन का मतलब सेट करना कोई वैल्यू या किसी को कोई काम असाइन कर देना, दे देना, कीप। तो कहना इन्होंने रिजर्व रखी है 22% probability of it occurring, occurring का मतलब होना। तो ये कह रहे हैं बहुत कम होता है कि तीन साल लगातार नॉर्मल रेनफॉल से ऊपर बारिश हो जाए, इसकी प्रोबेबिलिटी सिर्फ बाईस परसेंट ही होती है, which is just below the forty percent probability of normal rainfall, जो कि थोड़ा सा मतलब कम ही है। ये फोर्टी परसेंट नॉर्मल रेनफॉल की प्रोबेबिलिटी कितनी होती है कि रेनफॉल नॉर्मल रहेगी, फोर्टी परसेंट होती है, ये तो उससे भी कम है कि लगातार नॉर्मल रेनफॉल क्या हो जाए तीन साल तक मतलब हो जाए, ठीक है। तो ये कह रहे हैं इसकी प्रोबेबिलिटी बहुत कम है कि ये सिंपल सी बात है, तीन कंसेक्यूटिव ईयर में नॉर्मल रेन से थोड़ा ऊपर बारिश हो जाना बहुत कम होता है, इसकी प्रोबेबिलिटी क्या होती है बाईस परसेंट होती है सिंपल, और जस्ट बिलो द जो कि नॉर्मल रेनफॉल की जो प्रोबेबिलिटी फोर्टी परसेंट है उससे कम है, ठीक है, जस्ट बिलो है ये पॉइंट, ये जो वैल्यू है। India is now moving to a system, India एक ऐसे सिस्टम की तरफ बढ़ रहा है where medium range forecast, medium range forecast का मतलब थोड़े से टाइम के लिए आप अनुमान लगा सकते हो, ये नहीं एक साल बाद ऐसा होगा, मीडियम रेंज के लिए आप अनुमान लगा पा रहे हो। और एक्सपेक्टेड चेंजेस इन मानसून और larger weather patterns, expected changes in monsoon, जो भी मानसून में एक्सपेक्टेड चेंजेस होने हैं, और larger weather patterns over two weeks, larger weather patterns, weather का मतलब आपको पता ही है इन्वायरमेंट, ठीक है, जो भी एटमॉस्फेयर आपका जो पैटर्न दो हफ्ते ज़्यादा है ज़्यादा दो हफ्ते तक ये जो इंडिया एक ऐसे सिस्टम की तरफ बढ़ रहा है जहाँ मीडियम रेंज के फोरकास्ट हम कर सकते हैं, मीडियम रेंज के, और जहाँ पे एक्सपेक्टेड चेंजेस मानसून और लार्ज वेदर के जो भी पैटर्न है, वेदर चेंज होता है, किस तरह पैटर्न चेंज करता है दो हफ्ते तक, are better captured by the monsoon models deployed. अब आर किसके लिए है सारा पढ़ना पड़ेगा आपको। India is now moving to a system where medium range forecast या एक्सपेक्टेड चेंजेस इन मानसून और large weather patterns over two weeks are, ये कह रहे हैं तो ये कह रहे हैं जो ऐसे सिस्टम की तरफ बढ़ रहा है जिसमें मीडियम रेंज के फोरकास्ट और मानसून में क्या बदलाव आता है, ये सारी बातों बेटर कैप्चर की जा सकती हैं by the monsoon models deployed. किसका यूज़ कर कर मानसून के जो मॉडल बना रखे हैं पूरे वर्ल्ड में, इनका यूज़ करो। डिप्लॉय का मतलब क्या होता है, एक तो सैनिकों को लगा दो जहाँ युद्ध होना है, एक डिप्लॉय का मतलब है किसी चीज़ को इफेक्टिवली यूज़ करना। तो मानसून का मॉडल्स का यूज़ कर कर आप बेटर कैप्चर कर सकते हो मानसून कितना चेंज होगा, कितना वेदर में चेंजेस आएंगे, ये सब। These inputs must be used by the government, ये जो इनपुट्स हैं यूज़ करे जाने चाहिए गवर्नमेंट के द्वारा टू बेटर प्रिपेयर इंफ्रास्ट्रक्चर, ताकि वो बेटर कर ले इंफ्रास्ट्रक्चर को। प्रिपेयर कैसे कर ले, बेटर कर ले in the eventuality, in the event, एक तो होता है इवेंचुअली जिसका मतलब एंड में, एक होता है इवेंचुअलिटी का मतलब पॉसिबल आउटकम, ठीक है। बेटर प्रिपेयर कर ले इंफ्रास्ट्रक्चर को इन द इवेंचुअलिटी मतलब पॉसिबिलिटी जो भी आउटकम में आफ्टर मतलब इन द फ्यूचर, सिंपल सी बात है, फ्यूचर आउटकम के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर को ये प्रिपेयर कर ले अच्छे से इन मॉडल्स का यूज़ करके, इन इनपुट्स का यूज़ करके। भाई कहीं पे बारिश ज़्यादा आ गई है तो आप पहले से इंफ्रास्ट्रक्चर सही कर लो ताकि लोगों का नुकसान ना हो। तो ये क्या है, इस possible outcome that excessive rains can wipe out. क्यों कर ले भाई ऐसा, because excessive rains can wipe out the potential gains, क्योंकि एक्सेसिव रेन्स ज़्यादा बारिश होगी ना, government to better prepare infrastructure in the eventuality, in the eventual मतलब इन द फ्यूचर आउटकम्स में डेट एक्सेसिव, क्योंकि एक्सेसिव रेन्स है ना, जो ज़्यादा बारिश can wipe out, wipe out का मतलब होता है डिस्ट्रॉय कर सकती है पोटेंशियल गेन, फ्यूचर के जो भी गेन होने वाले हैं फॉर एग्रीकल्चर के लिए। जो ज़्यादा बारिश होगी तो एग्रीकल्चर जो फ़ायदा होने वाला है वो नुकसान में बदल जाएगा, सारी जो क्रॉप्स वगैरह हैं बह जाएंगी, ठीक है। It may also be worthwhile, ये और भी ज़्यादा बेनिफिशियल या हेल्पफुल रहेगा, सार्थक रहेगा, समझ लो बेनिफिशियल हेल्पफुल रहेगा टू इनकरेज फार्मर्स, इनकरेज है ये गलती से लग रहा है यहाँ, इनकरेज फार्मर्स, ये बहुत ज़्यादा बेनिफिट रहेगा कि हम फार्मर्स को इनकरेज करें। किस चीज़ के लिए इनकरेज करें कि टू सो, सो का मतलब प्लांट सीड, कि वो क्या चीज़ बोएं, हायर वैल्यू क्रॉप्स उगाएं देन ओनली राइस, केवल राइस पे डिपेंड है अब तक via the MSP route, MSP minimum support price route के रास्ते से। मतलब कि किसानों को ये ज़्यादा बेनिफिट रहेगा कि इतनी अच्छी अगर मानसून है तो भाई ज़्यादा वैल्यू की क्रॉप्स उगाएं, सिर्फ चावल पे डिपेंड ना रहे एमएसपी रूट के थ्रू। एमएसपी रूट मतलब ज़्यादा क्रॉप्स उगाएंगे तो सरकार को देंगे, सरकार प्रोक्योरमेंट करेगी, मतलब उनसे खरीदेगी और उन्हें मिनिमम सपोर्ट प्राइस दे देगी कि तुम्हारा आगे बिके ना बिके इतना मिनिमम पकड़ो, तो इससे फार्मर्स की इनकम बढ़ेगी, ठीक है। तो फार्मर्स को कहो और ज़्यादा महंगी क्रॉप्स उगाएं। द फेवरेबल टाइडिंग्स, ये जो फेवरेबल इंफॉर्मेशन, फेवरेबल ये जो ऑप्टिमम है, सक्सेसफुल टाइप फेवरेबल है देश के लिए, ये जो इंफॉर्मेशन मिली है इंडिया को, भारत को, should not be an excuse, ये एक एक्सक्यूज नहीं होना चाहिए to abandon caution. Abandon caution का मतलब क्या है, त्यागना, लीव सावधानी। क्वेश्चन का मतलब सिंपल सही है, क्वेश्चन का मतलब क्या है, अटेंशन।
सावधानी, ठीक है। तो ये जो अब ये नहीं है कि फेवरेबल इन्फॉर्मेशन आ गई तो ये एक एक्सक्यूज़ है, इस कारण हमने सावधानी नहीं बरती, त्याग दी, छोड़ दी और ये सब तबाही होगी कि इन्फॉर्मेशन तो इन्होंने दी थी, फेवरेबल थी, ये एक्सक्यूज़ नहीं होना चाहिए। पहले से सावधानी फिर भी बरतनी चाहिए, बाढ़ ना आ जाए, ये सब सिंपल था, ठीक है बच्चों, thank you.